शिमारू के नई वीडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें कि यारू देत के लिए और करे लिए सान से ही सान वाह्रू हर्शो । कि यारू एाओ thesis हूरлись में वीडियों के ढीकन की यारू कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल कर दो कर दो करा दो प्रप्राइब क्रास्ट करम कर दो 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 चन्दंगा बोले, जे, खागुर सब के हवेली चलो कोई पर्देशी मालूम होते हूँ सुना नहीं, हवेली के तो सब जागिरदार गतल कर दिये गए नहीं बाबू, इतनी रात को तुम्हे भी उस भूद बंगले में नहीं जाना चाहिए मुझे जाने ही होगा मैं एन वक्त पर पहुंचा कुमार डॉक्टर पांडे आप अभी तक चन्दंगर में है आईए मैं आपको लेने आया खुले जी आपको सामान भगी में रखू आईए चली तो चन्दंगर की हवेली भूद बंगला बन दे वक्त वक्त की बात है मुझे भी हवेली की तरफ जाते वे डर मालूब होता है लेकिन जागीर की नौक्री छोड़ भी नहीं था वैसे तो चन्दंगर की आब हुआ इतनी अच्छी है के डॉक्टर की जुरूरती नहीं यहां कोई बीमार होकर नहीं मरता था मार दिया जाता है आपके चाचा जी दम तोड़ने ही वाले थे के खुदरती माय वहां पहुँच गया उन्हें हस्पिताल पहुचाने की बहुत कोशिश थी लेकिन बेचारे रास्ते में ही चल बसे ऐसा लगता है ये काम इंसान का नहीं समझ में कुछ नहीं आता डॉक्टर अखिर ये हो क्या रहा है बात ही कुछ ऐसी बीस साल हुए आपके दादा जी मार डाले गए उसके बाद आपके पिता जी आप चाचा जी आपके चाचा जी को यकीन था के खानदान पर जरूर कोई न कोई शराब है वैसे तो उन्होंने खूनी को पकड़ने के लिए दसजार रुपए इनाम भी मुकरर किया था फिर भी कुछ नहों सका पुलिस अलग परेशान है अच्छ डॉक्टर अगर मुझे भी कुछ हो गया तो वैसे तो वसीयत नामे के मुताबक जागीर मुझे मिलनी चाहिए लेकिन आपके चाचा जी की मौत से कुछ दिन पहले या कुछ दिन बाद जागीर में से हिस्सा मांगने के लिए मोहन बाबू यहां पहुंचे था कौन मोहन बाबू वही जिनके पिता जी का जगड़ा आपके दादा जी के साथ हुआ लेकिन वह जगड़ा जागीर की सिलस्ते मना ही था कुछ और ही बात थी खर छोड़िये इन बातों मोहन बाबू गाउमे का करता है ये भी एक पहली है वैसे तो उनकी टांगों में एक बीमारी है लेकिन फिर भी सारा दन बैसाखी का सहारा लेकर वो इधर से उधर भूमते रहते हैं इन्ही हालात को देखकर मैं नहीं चाहता था कि आप लंदन से वापेस आई सच मुछ यहां आपकी जान को खत्रा है अवेली का पुराना नौकर लक्ष्वन समच गया मैं समच गया मैं दलदल के उस पार ही रहता हूँ जरूरत पड़े वाब मुझे बुलवा लीजी वैसे तो लक्ष्वन जैसा मैंने कहा तुमने सब इन्साम करके रखा हो अच्छा कुमार इस वक्त मुझे बहुत जरूरी काम है पुर्णाय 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 फर मुलाकात हो आईये मानिक इसली से नौकर, चाकर, मुन्शी, मुनीम सब डर के भाग गये मैं भी भाग जाता लेकिन आपके आने से रुप गया हुआ हुआ फिर वही कमरा, फिर जागीर्दार, सब जागीर्दार, इसी कमरे में रहा करते थे, वो दर्वाजा, खुलता है, सीधा जलदल की तरफ खुलता है, यही है घुम्रों की पुरकश्षिशावास, सब जागीर्दारों को कतल कर दिया, लक्समान, मेरे रहने का इंतिजाम भी इसी कमरे में क्या जाए, इसी कम्रे में की आजाए? इसी कम्रे में की आजाए? इसका पुरसरार चंदनगार दिन में आज भी कितना हसीन दिखाई दे रहा है हर तरफ बहार ही बहार चाई हुई है सपने सुहाने लड़क बनके मेरे नैनों में दोले बहार बनके सपने सुहाने लड़क बनके मेरे नैनों में दोले बहार बनके जब छाए खटा मतवारी मेरे दिल में चलाए आरी जब छाए खटा मतवारी मेरे दिल में चलाए आरी घब राए अकेले मनवा मैंने के जवानी हारी कैसे कटे दिन ये उलजन के कोई लादे जमाने वो बच बनके सपने सुहाने लड़क बनके मेरे नैनों में दोले बहार बनके जब दूर कपी यहां बोले दिल खाए मेरा हिच बोले जब दूर कपी हां बोले दिल खाए मेरा हिच बोले मैं लाज से मर मर जा जब फूल पे भवरा डोले मैं लाज से मर मर जा जब फूल पे भवरा डोले छेडे पवनिया तराने मन के मुझे भाई ना ये रंग जीवन के सपने सुहाने नड़क बनिदे, मेरे नैनों में दोले बहार बनिदे सब्सक्राइब करता बनिदे लुज़ करें आपके जूप्त में तो बहुत बड़ा शीकारी आगया मारता है चीडिया, वो भी बंदूग से फिर भी निशाना खाली मार दो दो चास चीडिया चीडि मार सहार अगर शिकार का इतना है, तो सामने जंगल में जाके शेर मारो तुम्हारी बंदूग की आवास से डरके मेरी सारी बक्रियां भागे उन्हें अखटा करके घर वापस कौन लाएगा मैं तुम्हें कह रही हूँ तुम्हे सुना तुमने या नहीं, जो मेरी बक्रियां खटा करके ला दो जवाब नहीं साहब बन गय तो हिंदूस्तानी ही नहीं समझते हॉलो साथ हाडू डू डू इस कुरू तो ठीक है अरे, फिर भी खामोश कहीं आत्मी बहरा तो नहीं अच्छा, मेरा नाम भी राधा है बहरे को भी समझा सकती हूँ ए बहरे, देख वो बक्रियां है न, है न, मेरी है, मेरी तुम्हारी बंदो की आवाज से आवाज से डर कर इधार उधार भाग गए उन्हें अखटा करके मेरे पास लियाओ, समझें जौ जौ लियाओ अरे, इसके पलके नहीं हिल रहे इससे शायद दिखाई भी नहीं देता अब कुछ बात हुई सुनाई नहीं देता, दिखाई नहीं देता तो बंदूख चलाने का मतलब क्या हुआ मान लो कोई चिडिया मर भी जाये तो उठाकर कैसे लाएगा हाँ जवाब ने, इसने तो मुझे ही बना दिया भागो, घर देख लिया तो पीछा ही नहीं छोड़ेगा हाँ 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 मुझे सख अफसूस ही राद दिन तडबती हुई मचलियों को देखने वाला जरा सा खून देख पर परिशान क्यों खो गया मरे हुए को देख तर मुझे जरा भी अफसूस नहीं होता जरूरी नहीं कि जिसके पास घूंगरू हो वही खूनी होता और यह भी जरूरी नहीं कि आदमी बिना किसी मतलब के घूंगरूं का बोज उठाए फिरे रात को मेरे घर आने की तकलीफ करें तो आपको इसका जवाब भी मिल जाएगा कुमार सहब अभी तक तो हवेली ही में हैं लगता है वो यहां नहीं आएंगे मेरा काफी होशयार आदमी से वास्ता पड़ा है लेकिन ज्यादा होशयारी भी कभी-कभी धोका दे जाती है सरकार सिस्क्यों कि अवस्ट सिस्क्यों कि अवस्ट सिस्क्यों से अवस्ट यहाइ़ सिस्क्यों शेया यहाइ़ सिस्क्यों आए़ हुआ हुआ है हुआ है हुआ है कुई नहीं बच्छता, कुई नहीं बच्छता लगए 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 पृतनी की खूनी नजर फिर इस खानदान के किसी आदमी पर लगए थी बदला बदला? बदला कैसा बदला? कुछ नहीं कुछ नहीं लक्षमान तो तुम चुपाना चाहते हैं? आज से बीच साल पहले जब आपके दादा साथ चन्नन गर के जागीरदार बने तो खेलना शुरू किया गाओं की बहु बेटियों की इज़त आबरू से ही खेलना शुरू किया लेकिन ये लड़की ये लड़की भाग गही रामपुर गाओं के मुखिया की ये लड़की इज़त लुटने से पहले ही भाग गही थी अच्च किया आफंग और अफंग 1 हम अढ़ओ से अई प्हूंच तरफ डिप के अरुब कर दो अरुफ। को जढो है अरुब कर दो D उसी दिन से चन्ननगर में एक खौफनाख प्रिपनी का चन्न हुआ उस रात मुखिया राधे श्याम उस रात अपनी बेटी की हिर्सत की भीक मांगने के लिए जब हवेली में पहुचा आपके दादा सहाब में उसे हंट्रों से बहुत पीटा बहुत पीटा फिक वारी है उसे तेखने में ही फिकवा दिया मर गया सहाब का ख्याल है वो वही मर गया लेकिन ये तस्वीर यहां क्यों लगाई गयी लगाई गयी ये तस्वीर यहां इसलिए लगाई गई कि खानदान का कोई आदमी फिर ऐसी गलती न करे इस हवेली के बारे में हर आदमे को सब कुछ पता है लेकिन खुनी के बारे में किसी को मालूम ने है किसी को मालूम ने हुआ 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 ह वैसे तो चाचा तुम गाउं के वेदराज हो लेकिन चोबील घंटे खास रहते हो अच्छा हुआ मैं कभी नहीं बीमार हुई अगर हो भी गई तो तुम से इलाज नहीं कराऊंगे अरे बेटी ये तो बुड़ापे की खासी अब कहा पीछा शोड़ेगी जैसे तुम हो वैसे तुम्हारी बिली तुम अपनी बीमारी नहीं पहचानते और ये अपने आदमी नहीं पहचानते मुझे नीचे कर बना खाना नहीं दूँगी आती हूँ बाबा आती हूँ जिसे न देखो वही चिलाने लगता है आती हूँ पहाँ पहाँ एगाँ आती है कर देखोनी नहीं आती है उसी प्रेतनी की थी क्या वो रोने की आवास डर लगता है कहीं मेरी जान भी न चली जाए हो सकता है चली जाए मैं यही सोच रहा हूँ एक प्रेतनी सी तो मुकाबला कर लेता लेकिन यहार तरफ भूत ही भूत है घर में भूत गाओं में भूत धल्दल में भूत कौन हो तुम? अच्छा तो तुम ही हमेशा रात को जागीरदारों का खून करने के लिए इदर फिरते हो नहीं फिरता नहीं हूँ मैं तो अभी अभी सहर से आ रहा हूँ जासूस हूँ जासूस अच्छा खूनी खूनी को पकर कर इनाम के रुपए हासिल करने के लिए आया हूँ अच्छा कि आप आगे यहां तो खूनी का पता ही नहीं लगता पता लगेगा कैसे इहां के लोग तो खामखा जासूस की गर्दन पकड़ लेते हैं श्मादी जी आप nor a एजी अगी अशली खूनी तो नहीं है रास्ताहँ खतरनाक है डास्ताः घ्रखतरनाक है मत्रे ते क Happiness है भी जी जबताईयए כ अजी सुनिे हमेर रास्ताहँ नाच है पहरे बंढ़ाय का हम्धुक्त मैं मैं ऌचाबराये नहीं संहें हो खाना रखिये seperti it do AC कोषिश कीजिए थे कोशिश लाया थोरा है अर्प्राओं के थिजिदर कृटिया यह अशे अच था है पकडिया यह चोड़ता हूं प्रसों टिया तो नहीं चोल बात काँ चूल के पो इदर लाने कुझ करो इदर... इदर frame शेधर कक मेरी जान बचानी जान बचाना तो मेरा पेश आहा है इस गाउव का वैद हु लाम लार मैं घोपी चल जशु हो का उस ही तो आप नहीं जारे है? यह तो मैं भूल गया उटाइं, हवेली तु नहीं जारे है 타äll दो.. हाँ, हवेली अच्छी, इस रास्तने से चले जजाए इस रास्ते में तो खत्रा नहीं है? नहीं, कौई खत्रा आपके पिता नेकी राम जी का नाम मैंने चाचा जी की डाइरी में पढ़ा थे, वो तो बहुत बड़े जासूस थे और आप? मैं भी बहुत बड़ा जासूस हूँ, इसलिए रास के वक्त भी डलल से बच कर आ गया, मेरी जगा कोई और होता, कोई इस वक्त भग्वान का मिहमान होता लगता है आप बहुत जल्दी खुने को पकड़ लेंगे मुझे कोई जल्दी नहीं है आप अगर मेरे यहां ठहरने का इंतजाम करवादें कड़की है तो आपके खुन के बाद भी खुनी को पकर सकता हूँ तब तो आपके ठहरने का इंतजाम यही होना चाहिए लक्षमान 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 यह लक्षमान कोई है मेरा नौकर, क्यों? लक्षमान पांच साल पहले लक्षमान नाम का एक डाकू जेल से भाग निकला यह लक्षमान तो कहीं वही वालिक लक्षमान यह जासूस साब कुसे नहीं रहेंगे सब इंतजाम कर दुआ यह जासूस साब तू कभी जेल गया था? नहीं गया जेल नहीं गया नहीं गया तो अब जाएगा क्या हुआ कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ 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 अभी तक बक्रियों को लेके नहीं गया देख तो बिचारी भूग के मारे चिला रही है भूग लगी है तो चली जाए घास भी पहचानती है रास्ता भी देखा हुआ बैटी तेरी तर्भीय तो ठीक है न ठीक है तो चाचा क्या बात है बैटी चाचा जो बैटी बक्रियों की फिकर है मेरी जरा भी न इस हाप पे मुझे तेरी ही तो फिकर है बैटी जो चाचा जो चल आप क्यो लखरे दिखा रहे हैं पिलपिली सहाथ, तश्रीफ लाइए, आईए, आईए तश्रीफ ले आईए ना जनाब तो मेरे साथ चला पता लराय हो और पूछते हो घट तुम्हारा है मैं तो इधर मैं तो इधर तुम्हारी बीमारी का कोई इलाज नहीं ठाकुर साथ की हवेली में चले जाओ, बराबर इलाज हो जाएगा तो जाओ ए रास्ता इधर नहीं, उधर है देखते नहीं, मुझे बाहर जाना है चलो, फटो एक तरफ क्याओ इस गाओ वाले प्यासों को पानी बे नहीं पिलाते छी क्या सपना आ जाता कि तुम्हें प्यास लगी है जवाब में नजने कहां से आ जाता है टुम्हें आरा लगत वाला प्रवाब में जीते जीत चायाँ इर्दारों की प्यास ना आस बुजी है और न कभी बुझेगी कि ये आपका कसूर नहीं कुमार से खुबसूर्ती की पूजा करना तो आपके खुन में है मौहन बाबू मेरी खामोशी ना आपकी आत्तें बदल सकती हैं और ना तक्दी फिर भी वैदार राधा का चाचा अगर राधा को भगाने का इरादा हो तो बेशक रामलाल का खुन करके लेकिन इसकी खासी कम नहीं होगी हर वक्त खासता रहता है मुझे आपके बात करने का ढ़ंग बिलकुल पसंद नहीं ख्याल अपना अपना पसंद अपनी अपना मोहन भाबो मोहन भाबो आईये आईये वैदराई देखियेangel कौन आए हैं चंद्धंगाण जागीर के आखरी वारिस कुमार विजय संग कुमार मेरे घर राधा अरी किधर चली गई देख नू कौन आए हमारे घर राधा अरी इधर तो आगे लटई वो तो फिर भी मिलेगी वैदराज आपने यहां आने का कश्ट की उठाया सरकार मुझे हवेली में बुला लिया होता आपके बाप दादा ने जो मुझ पर रहसान किये है मैं कभी नहीं भूल सकता कैसे भूल सकते क्यों वैदराज इनके चाचा जी के मौत के बाद भी आपको यकीन है कि ये काम किसी परेतनी काने मुहन बाबू आप जितना चाहे मेरा मजाक उडाने मगर मैं पहले भी कह चुका हूँ और अब फिर कहता हूँ कि भूत परेत ऐसे खून कभी नहीं करते मुझे तो ऐसा लगता है कुमार सहब कोई बहुत ही ओश्यार आदमी परेतनी की आड लेकर ऐसे खून कर रहा है लेकिन मैंने तो सुना है लोगों पर जुल्म करने वालों को भगवान ऐसे सजा देता है अच्छा चलता हूँ आप तो ठहरेंगे जी हाँ मुझे तो ये जानकर बड़ी खुश हुई कि आप भूतपयत को नहीं मानते मैं समझता हूँ अगर घूंगरों का राज पता लग जाए तो मुश्किल है कुमार सहर कुछ पता ही नहीं लगता मैं आज ही रात को दलल की तरफ जाओंगा आप भी वही गलती करना चाहते हैं जो आपके बाप दादने की पर यतनी की बाप के खांदान पर शिराब तो है मरना तो है राथा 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 बेटी अधियरे से क्यों बैठी दिया तो जला ले दिया तो जलाले किस सोच में है तू अच्छा चाचा जागिरदार लोग दलदल में उन तीनों के लिए क्यों जाते हैं क्यों जाते हैं बेटी सारे नौ बजे खुंगरू की आवाज इस पुरकशिश आवाज के साथ जागिरदारों की मौत का क्या तालोक है ये बताना भी मुश्किल है अगर कुमार राथकुरू उन तीनों पेड़ों के पास ना जाय तो मना तो मैंने भी किया था लेकिन उसने सुना बेटी जागिरदारों पर यही तो श्राब है कोई कुछ नहीं कर सकता कर दो टो अ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो जरा देख ले आकर परवाने देरी कौन सी है मंद कही दे चले कही दे कर दो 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 मेरा गीत मेरे दिल की फुकार है जहां मैं हूँ वही तेरा प्यार है मेरा गीत मेरे दिल की फुकार है जहां मैं हूँ वही तेरा प्यार है मेरा दिल है तेरी में है तेरा देख ले आकर परवाने तेरी कौन सी है मंदिल कहीं दीप चले कहीं दिल जहां मेरा देख लेख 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 पूरा करना है जिसके लिए मुझे जेल से भागना पला तु आज ही रात कुमा करो जब दोक्ते हंग लेख लेख लेख, लेख लेख, करो अकर उससे करो दहाँ लेख, करो दोटना में है डॉक्टर पांडे पहले तो परेतनी सरफ घूंगरों की आवाज से ही जागिर्दारों को दलदल की तरफ खेंच लेती अब गाना भी शुरू कर दिया आप इस वक्त यहां क्या कर रहे हैं मैं एक मरीज देखकर आ रहा था सेहत के लिए चंदनगर की आवहवा इतनी अच्छी है कि यहां कोई बिमार होकर नहीं मरता मार दिया जाता है अच्छ चलता हूँ झालता है हुआ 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 है हमाश चाहूं तो पांच मिनट में तुम्हे भेष कर सकता हूँ यह अश्चन देख रहा हो यह एक सेकंड में आदमी को हमेशा के लिए खत्म कर सकता है यहाण उना के? वाताम वाताम Aud pass यहाद दो जाए भावजी को ने? जो ए अ भावजी? जो ने भावजी को ने? मैं गोपी चान जासूस जासूस? वो आजमे सटावर्ब अब तुम जा सकते हैं आप तुम जा सकते हैं फर्माएए फर्माता हूँ फर्माता हूँ यह डाक्टर अगर कोई आदमी मर जाए मेरा मतलब है कि मा जाए तो तो उसकी मौत का सर्टिफिकेट आपको मेरा मतलब है डाक्टर को देना पड़ता है न जरूरत तो आप ही मुझे एक एडवांस सर्टिफिकेट दे दीजिये न आप फिकर न कीजिये अगर ऐसा मौका आभी गया तो मैं आप के लिए ये काम बड़े प्यार के करूँगा मैं डाक्टर हूँ जैसा चाहूं कर सकता हूँ जैसा चाहूं कर सकता हूँ देखिये आप अगर डाक्टर हैं तो मैं भी जासूस हूँ मेरे पास भी ऐसे ऐसे सबूत होते हैं कि एक सेकेंड के अंदर ही खूनी को पकड़ सकता हूँ अच्छा पुलेस का मतलब अधार गंजट लेकिन आप कहने कचाते हैं मैं आपको यही समझाने की कोशिश कर रहा हूँ चंदनगर में एक खातिल को पकड़ने का इनाम दस दार रुपय है ना गड़ और चंदनगर में एक ही बगजी है वो भी आधे के पास है ना हाँ वेरे गड़ फिर अगर आप मुझे सिर्फ पांच हजारी दे दें तो मैं हमेशा के लिए रवान बंद कर दूँगा और अगर आप चाहें तो अभी इसी वक्त चंदनगर से दफा हो जाऊंगा ओ आप सत्मुच बहुत परशार जासे उसे तो आप सत्मुच बहुत पुशार जासे हुआ सब़ज गए ना तो लाइए पांच हदार बादर माल पानी उसी के पास है क्या बादर तो इन्हें भी आपे पेशन टेवर पे ले जूँँँगा चली आईए यह आदमी पागल है क्या जा अग्राश्पालिला अच्छा तो मैं चलता हूँ सबूत तो है लेकिन दवा नहीं है इसलिए पांच हजार पर फैसला करना चाहता था दो ही हजार दे देते तो खून होने वाली जगा की काफी छान बीम की गई तो सिर्फ इतना पता चला कि वहाँ एक सुरंग भी है कि अच्छा पता हुआ है झाल झाल जो कोई भी हो सामने आ जाओ आ गया आप यहाँ चंदनगर में यही तो एक जगा मिली है जहाँ आदूई दो घरी शांती से गुदा सकता है जगा तो काफी अच्छी चुनियात में फिर भी चली क्याँ खानी के डर से? मौत के डर से अरे बाप रे कुमाँ साथ अभी चलाएए आएगा अरे बाप रे बाप काड देता तो अरे बाप रे बाप रे कुमाँ साथ अरे यहां साथ क्या हूआ? क्या हूआ? यह तो अभी अच्छी जगी काड़ा दरा दिया यहां दरीगा? यहां दरीए है? अरे अरे मालूम है यह क्या? पेडों के नीचे शुरंग भी है है है? अजी यह तो सोचने की बात है तो आप सोची अच्छा? कुछ समझ में नहीं आता कुछ समझ में भी है नमस्ते भोपिटन्दी नमस्ते नमस्ते भोपिटन्दी नमस्ते ओ, राधा, मैंने तो तुम्हें ही प्रेटनी समझा था चंदन गड़ा कर तो मैं बिल्कुल ही बुद्धू बन गया पेड़ पर बैची हुई लड़की भी प्रेटनी नदर आने राधा, तुम्हें मालूम है, खून होने वाली जगह के पाख एक सुरंग भी है हाँ, मालूम है, मालूम है, आप तो ऐसे खबला जैसे खूनी को पकल लिया हूँ, ये गाउ है, यहां की कोई बात किसी से छुपी नहीं रहते तो क्या सब को मालूम है, जी हां, और बचाओ, क्या, आजपास के गाउवालों को भी मालूम है, अच्छा, तो मैं क्यों परेशान हो रहा हूँ, आप तो खामखा परेशान हो रहे हैं, अगर खूनी कोई आदमी होता, तो मैं उसे चोवीज घंटे के अंदर पकड़ लेता आप, हाँ मैं, जवाब नहीं, सच कहता हूँ राधा, ये इंसान का नहीं, परेशनी का काम है, और परेशनी को पकड़ने के लिए जासूश नहीं, तांत्रिक चाहिए, गोलिया नहीं, मंत्र चाहिए, मालूम तो आप यहां क्या कर रहे हैं, मैं तो अभी चला जाता हूँ, लेकिन शिराय के पैसे, क्या बताओं राधा, जब जाने का सोचता हूँ, तो गाउवालों की आँखों में आशू आजाते हैं, रो रो के कहते हैं, जासूश नहीं, अगर आप ही चले गए, तो क्या प्रेश नहीं हमें जिन्दा छोड़ेगी, चंदनगर में तो सिर्व एक आप ही है, जिससे प्रेशनी डरती है, मैं भी यही सोच सोच कर रह जाता हूँ, कि अजर मैं सचमुझ चला गया, तो गाउवालों का क्या बनेगा, उमार का क्या होगा, इसी लिए तो, हैं, चली गई मैं आपके अधुरी डायरी को पूरा करने की कोशिश कर रहूं, चाचाजी, लेकिन मालुम नहीं, कर भी सकूंगा या नहीं, चंदनगर आज भी एक पहली बना हुआ है, वही बग्गी की आवाज, वही घुम्रों की चम-चम, वही सिस्किया, वही लोग, शक करूं भी तो किस पर मैं इससे सुलजाने की कोशिश करता हूँ, यह और उलसता जा रहा है, रात को पुरासरार गाने की आवाज, लगता है किसी बेकरा रू के अधुरे प्यार की पुकार है रात ही बेकर रात की मैं हुआजाने की आवाज़े मैं भीक B. हुआ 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 है कहीं दीव चले कहीं दिल जरा देख ले आकर परवाने तेरी कौन सी है मंदल कहीं दीव चले कहीं दिल हुआ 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 UP मेरा गीत मेरे डिल की पुकर है मेरा देख ले आकर परवाने सी हुआ है तेरे कौन से है मन्दर कहीं दे चले कहीं दे ना मैं सपना हूँ ना कोई राज हूँ इक दर्द भरी आज हूँ ना मैं सपना हूँ ना कोई राज हूँ इक दर्द भरी आवाज हूँ पिया देर न कर पामिल जरा देख ले आकर परवाने तेरी कौन से है मन्दर कहीं दे चले कहीं दे दुश्मन है हाजारों यहां चान के दुश्मन है हाजारों यहां चान के जरा मिलन नजर पह चान के कई रूप में है पातिल कई रूप में है कातिल मैं जिसे मौत की पुकार समझा था मौत की पुकार हो या प्यार की पुकार हो या प्यार की मरना तो दोनों में ही है हां लेकिन सवाल यह है अगर यह प्रितनी की आवाज है तो वह आपको खून होने वाली जगह पर क्यों नहीं बुला तो और अगर यह प्यार का किस्सा है तो वह सामने क्यों नहीं आती है मामला गरवड है हौसलर रखिये वक्त आने पर आपको भी मालूम हो जाएगा मामला विस जगाँ मामला एखियो लक्षमन हो नहो यह वही लक्षमन है जो जेल से भाला था अच्छा लक्षमन लक्षमन हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है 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 हुआ हुआ है हुआ है हुआ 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 करनождён है क्षिर नाराग प्रॉप्स करते है कर दो वेरा ब्लैक सुटकार्य कुमार सहाव, मुझे अर्जेंट बाते करनी है खूनी का पतग गया, तालग गया हाँ, मेरी नजरों से बच कर, कौन है जिस पर पहले ही शक था, लक्षमान कॉफी कॉफी मॉलिक क्या हुआ, आप तो पसीना पसीना हो गए वो तो पिता जी को भी आ जाता था अभी अभी चांद मारी के मैदान में कुमार से मुलाकात हो गई इतने बड़े घर का लड़का होते, वो भी कितना भोला है मैं जाओ, चांद मारी के मैदान में जाओ कुमार तो कह रहा था के तु जब भी उससे मिली जगड़ती रही मैंने तो सिर्फ जगड़ा ही किया था, चाचा तुम होते तो कुमार के दिमाग के इलाज भी शुरू कर देते आमखाई बंदोख चला के बक्रियों को भगा दिया, पूचने गई तो गुंगा बहरा बन गया मटका भरके पानी ले तो सारा पानी ही पी गया भोला है ना, इसलिए तो मनने के लिए चंदनगड में आया, तुम कुछ भी कहो देखना चाचा, मिल गया तो ऐसा जगड़ा करूँगी के चंदनगड़ी छोड़ कर चला जाए, हाँ जरा नजरों से कह दो जी, निशाना चूक ना जाए, जरा नजरों से कह दो जी मजा जब है, तुमारी हर अदा पातिल ही कहलाए, जरा नजरों से कह दो जी निशाना चूक ना जाए, जरा नजरों से कह दो जी खातिल तुम पुकारूँ के जाने वफा कहूँ, हैरत में पड़ गया हूँ के मैं तुमको क्या कहूँ जमाना है तुम्हारा, जमाना है तुम्हारा चाहे जिसकी जिन्दगी ले लो अगर मेरा कहा मानो तो ऐसे खेल ना खेलो जमाना है तुम्हारा चाहे जिसकी जिन्दगी ले लो अगर मेरा कहा मानो तो ऐसे खेल ना खेलो तुम्हारे इस शरारत से न जाने किसकी मौताए जरा नजरों से कह दो जी कितनी मासूम लग रही हो तुम्हारे तुमको जालिम कहे वो जूटा है ये भोला पन तुम्हारा ये शरारत या और ये शोकी जरूरत क्या तुम्हे तलवार की तीरों कि खंजर की ये भोलापन तुम्हारा ये शरागत और ये शोखी जरूरत क्या तुम्हें तलवार की तीरों की खंजर की नजर भर के जिसे तुम देख लो वो खुद ही मर जाए जरा रजरों से कह दो जी निशाना चूप ना जाए जरा रजरों से कह दो जी हम पे क्यों इस कदर बिगड़ती हो छेडने वाले तुमको और भी है बहारों पर करो गुसा उलजती है जो आखों से हवाओं पर करो गुसा जो टकराती है जुलकों से बहारों पर करो गुसा उलजती है जो आखों से हवाओं पर करो गुसा जो टकराती है जुलकों से सब ne हो कोई, तुम्हारा दिल भी ले जाए जरा नजरों से कहदो जी निशाना चूक न जाये जरा नजरों से कह दो जी मज़ा जब है तुम्हारी हर अगातिल ही कह ला ये जरा नजरों से कह दो जी निशाना चूप ना जाये जरा नजरों से कह बोजी तू यहां क्यों आया? बकडा गया तो नौकरी तो जाएगी जेल भी जाना पड़ेगा हाँ हाँ हो जाएगा सब इंतजाम आज ही रात को हो जाएगा तू दल्दल में जासूस पर निगा रखना रखूँगा बाबा रखूँगा मैं सावित्री का खयाल रखूँगा तू जा यहां से चल मिल गया वो देखिए कुमा साब गोपी चांची मैं दल्ल की तरफ जा रहा हूँ आप लक्षमन पर निगा रखना आपकी राद, आखरी राद आपकी रखना कर दो कर दो कुमास कमा कर दो, कि व्षाट्स! लाश गाइफ? नहीं, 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 कोई आज मर गया है तो कोई कल मर जाएगा कुमार सहाब आप अभी तक जिन्ता है दिखाई तो ऐसे ही देता है क्यों मैंने तो कुछ और ही सुना है खैर छोड़िये ठीक बताओ बोलने क्यों नहीं गाओं के एक आदमी का फुन हो गया और तुम में से कोई भी उसे नहीं बहचानता फिर से देखो गुमाओ इसे है नहीं दरोगा जी हमने इस आदमी को पे गाओं कभी नहीं देखा तो अच्छी बात है देखो इसे किसका और किसका कुमार बहादूर का कितनी बार समझाया आप चंदंगर छोड़कर नहीं जाएगा न और दुख किस बात का है बेटी कल यूग में एक और ओतार पैदा हो गया है जान देखे अमर होका रहेगा राजबंच का जंडा उंचा करेगा राजबंच का जंडा उंचा ही था बेटी राजा बहादूर मुझे कितना मानते थे मुझे वैदराज नहीं सिवल सर्जन कहते थे जानती है बेटी ये सूट मुझे उन्हों नहीं दिया था एक दिन अचानक राजा बहादूर चल बसे उनका छोटा भाई जागीरदार बना तब ही से इस खान दान पर शराप अच्छा च्छा अगर हम रात को साड़ेनों बजे से पहले दल्दल में जाएं और कुमार को मरने न दें तो तो और क्या चाहिए कुमा साहर इसमें कोई शक नहीं कि लक्षमन नहीं चोरी करके आपका ब्लैक सूट उस दल्दल वाले कैदी को दिया था यह तो मैं नहीं कह सकता लकिन इसमें कोई शक नहीं कि मेरे कपड़े पहनने के वज़े से धरिए धरिए तब तो खूनी ने आपको समझ कर खलती से उसका खून कर दिया हैह शुक्र है कि आप करी रात के वक्त दल्दल की तरफ नहीं जाय करते ठीक खून होने की वक्त में दलदल नहीं था जी हाँ लेकिन खून होने की पहले ही किसी ने मुझे धक्का मारके गिरा दिया धक्का दिगर गिरा दिया तब तो जरूर प्रेतनी होगी राधा राधा, जिसकी मौत पर आंसु बहाने वाला कोई नहीं उसकी मौत के लिए तुम इतनी परिशान क्यों होगी मुझे क्या मालूम था, आप मरें नहीं अगर मर जाता तो तुम खुश होती क्या राधा जी चाहता है भगवान मुझे बहुत लंबी उमर दे और मैं, और मैं इसी तरह तुम्हें देखता रहूँ लेकिन शैतान से दरता हूँ जर्पुक आदमी का जीना न जीना एक बराबर है आदमी हिम्मत से काम ले, तो उसे जिन्दा रहने का रास्ता भी मिल जाता है और साहरा भी बहरों पर करो गुस्सा उलजती है जो आखों से हवाओं पर करो गुस्सा जो टकराती है जुन्फों से कहीं ऐसा नहों कोई तुम्हारा दिल भी ले जारी राधा, जिसकी मौत पर आशु बहाने वाला कोई नहीं उसके मौत के लिए तुम इतनी परिशान क्यूं हो गई जी चाहता है भगवान मुझे बहुत लंबी उमर दे और मैं तुम्हें इसी तरह देखता रहूं यह जाँ जाँ तो रात दिन निशी तरह खुई रहती है तो गई, तो गई काम से आवाज भी भूल गई तो उन्हें भूल जा चल, बड़ी आई समझाने वाले हर वक्त तो नजरों के सामने रहते हैं और कहते हैं भूल जा तुम्हें बताओ न, भूलना इतना असान है क्या तुम्हें बताओ प्रूब प्रूब तुम्हें रहते हैं प्रूब तुम्हें भूलना इतना आवाज भूब बेकरार करके हमें यू न जाई आपको हमारी पसम लोट आई बेकरार करके हमें यू न जाई आपको हमारी पसम लोट आई देखिये वो काली काली बदलिया जुल्फ की घटा चुरा न ले कहीं चोरी चोरी आके शोख बिजलिया आपकी यदा चुरा न ले कहीं यू कदम अकेल नागे बढ़ाई आपको हमारी पसम लोट आई बेकरार करके हमें यू न जाई आपको हमारी पसम लोट आई देखिये गुलाब की वो डालिया बढ़के चुम लेना यापके कदम देखिये गुलाब की वो डालिया बढ़के चुम लेना यापके कदम खोए खोए भमर भी है बाब में कोई आपको बना न ले सलम बहकी बहकी नजरों से खुद को बचाईये आपको हमारी पसम लोट आई बेकरार करके हमें यू न जाई आपको हमारी पसम लोट आई जिन्दगी के रास्ते अजीब है इन में इस तरह चला न दीजिए खैर है इसी में आपकी हुदू अपना कोई साथी ढोद लीजिए सुन के दिल की बात यू न मुश्कुराईये आपको हमारी पसम लोट आई बेतरार करके हमें यू न जाई आपको हमारे पसम लोट लाई कहिए कोई नई ख़वर लाए है क्या वैद राज नई ख़वर तो यह है कि आपकी दवाई से मुझे काफी आरा है पहले तो एक फरलांग चलकर ही ठक जाता था अब तुम मीलो चलता हूँ कोई ठकावट नहीं होती मोहन बावो यह आपके लिए ही नई दवा तयार कर रहा हूँ इस दवा के साथ साथ आप अगर पीने फिलाने का परेज रखें तो बहुत जल्दी भागते दौरते नदर आएंगे लगता है दवाई बहुत जहरी लिए आपकी उगली में भी घावट होगे जहर सही जहर को पुझाना पड़ता है क्यों हो गैदराज गाववाली तो समझते हैं कि जायदाज लालस में आप राधा की शादी कुमार के साथ कर रहा है वजूल बात में करना तो गाववालों की आदत ही हो गई है मैंने भी उन्हें यही समझते है तो नई दवाई के साथ साथ बाकाइदा परेश शुरू करतूँ दवाई कब तक मिल जाएगी सेयार होता ही पहुचाते है सुना तुने लोग कहते हैं तेरी शराब से पहुचाते हैं चंदनगड का राजवंश खतम हो रहा है लेकिन में तेरे ही आशिरवाद से उस राजवंश के आखरी वारिस को बचा लूए मेरा कहना मान ली और जिन्दगियों से खतरना खेल खेलना छोड़ दी तुझे जिन्दगी चाहिए मेरी जिन्दगी लेले कुमार के उमर लंबी कर दी देख मैं भीक नहीं मांगती लेकिन मेरी भक्ती के सामने तू हार जाएगा फिर भी मैं तुझ से ही बिल्ती करते हूँ मुझे होसला दे और कुमार को सहारा मेरी बात का जवाब दे भग्वान जवाब दे खुष तो जवाब दे कुमार के उमर लंबी कर दे कुमार के उमर लंबी कर दे भग्वान कुमार के उमर लंबी कर दे मेरी बात का जवाब तो दे बगो कुछ तो बो सुष्योंक राधा तुम? इतनी रात को यहाँ अखिली क्यों राधा लोग देखेंगे तो क्या कहेंगे आपके जिवन के लिए अख्वान काशी बात है यह लूची? मेरा जिना फिर उरी, मेरे साथ हाँ हाँ इन्हों ने चंदनगर के लोगों के लिए ऐसे ऐसे काम किये कि लोग इनकी पूजा करने लगे और यह तजवीर है मेरे दादाजी की है इनके कुनाओं की वज़य से ही इस खांदान पर शराब शुरू हुआ मेरे पिताजी माट डाले गए मेरे चाचा जी कतल कर दिये गए राधा शायद मैं तुम्हारी दिल की बात समझता हूं और हर वक्त यही सोचता रहता हूं लेकिन जाने पर भी कुछ नहीं कर सकता तुम नहीं जानती तुम नहीं जानती मैं कितना मजबूर हूँ यह खाली जगा देख रही हूं राधा आज नहीं तो कल यहां मेरी तेजभी लगाई जाएगी कुमार आप आप ऐसे क्यों सुचती है मेरे सोचने ना सूचने से क्या होत रहे राधा जब मेरे कपड़े पहनने से ही एक आदमी माट डाला गया तो जागिर्दारों पर जो शराप है उससे मैं कितने दिन बच सकता हूँ आप ऐसे मन्हूस जागिर छोड़ क्यों नहीं देते जागिर छोड़ने से भी शराप नहीं टलेगा नजाने किस दुख्या की आ है अगर औरत की आह में इतनी ताखत है कि वो सारा खांदान मिटा दे तो औरत की प्यार में भी इतनी शक्ती है कि वो उस आह को ही जना डाले राधा राधा पर बाले झाले थे प्लाधा झाल कि डाल राधा, अगर तुम्हें अपनी प्यार पर इतना भरोसा है तो ऐसे होगा आओ राधा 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 राध को हवेली में अकेली चाचा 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 चाचाच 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 चाचाचाच चाचा, बोलते क्यों नहीं दिया भी नहीं जलाया, अंधरे में ही बैठा हो जाचा, जाचा, तुम्हारी आंख में आसू चाचा, यह क्या हो गया है तुम्हें? चाचा, बताओ ना, बताओ ना चाचा नहीं बताओगे? आसू पहुचने से बदनामी का दाग नहीं पहुचादा सकता बतनामी, आज तुम कैसी बातें कर रहे हो चाचा? खरीब की इज़त पर कीचड उचालने के लिए सिरफ एक बहाने की जरूरत होती है और तुने तो इतना बड़ा मौका दे दिया है लोगों को राधा रात को अकेली हवेली में पहुचे ये तुने क्या किया राधा अपने ही पाउंत अले खांदान की इज़त आपरो कर रौंती होई चली गए चाचा, मैं, मैंने तो सिर्फ कंकर हीरे की जगा न कभी चड़ा गया है ना चड़ा जाएगा तु अपनी हैसियत भूलकर हवेली में पहुच गई राधा कल लोग हमारा मजाख नहीं उडाएंगे चाचा मैं गाओवालों को क्या मूँ दिखाऊंगे राधा तु मैं मुझे कहीं का नहीं रखा नहीं रखा चाचा मैं तुम्हारी सोगन खाके कहती हो मैंने कोई पाप नहीं किया मैंने कोई पाप नहीं किया चाचा कितना तो मुझे तुछ पर वरोसा था रादा वरना इस वक्त यहां मेरी बजाय तुम्हें मेरी लाश दिखाया देती चाचा अगर तुझे मेरा सरावी ख्याल है तो कुमार से हमेशा के लिए मिलना जुन्ता बंद करता है चाचा ऐसे न कहो चाचा ऐसे न कहो चाचा अच्छा तुखुद ही फैसला कर ले कुमार यह मेरी जिंदगी चाचा वाज भी बंद हो गई पहले यकीन था खुनी को पकड़ लूगा लेकिन अब कोई उमीद नहीं रही आप अगर खुनी के बारे में कुछ भी जानते हो तो आप किस खुनी की बात कर रहे हैं जी यहां क्या बहुत से खुनी है औरों का तो मुझे मालूम नहीं लेकिन एक खुनी मैं हूँ अहां जी राधा को कुमार से मिलने के लिए मना किया उसने खाना पीना बंद कर दिया अब आपी बताईए भूखी प्यासी वो और कितने दिन जिएगी दो-चार दिन दो-चार दिन में वो मर गई तो खुन का इदा मुझे पर नहीं आएगा क्या जरूर आएगा जरूर आएगा अच्छा मैं चलता हूँ मैं वापस जाना हूँ मैं आपको सिर्फ ये बताने आ रहा हूँ कि मैं सचमुछी जा रहा हूँ अच्छा आप ये तो नहीं समझ रहे कि मैं साथ वाले कमरे में जा रहा हूँ नहीं लेकिन मैं ये भी जानता हूँ कि आप शहर वापस नहीं जा सकते क्यूं क्योंकि इनाम के रुपे आपका भी मिले नहीं ये तो ठीक है लेकिन आप ही बताइए जिस गाह में खुनी ही खुनी भरे पड़े हो वहां मैं अकीला क्या कर सकता हूँ मैं जो आपके साथ हूँ आप का समझते हैं आपका नाम खुनियों में नहीं है अगर रड़की मर गई तो खुनी आप होंगे का लड़ी राधा जिसे प्यार के जूचे चक्कर में भटा लिया है तो चाली कई दिनों से भूखी फ्राशी पड़ी है मरेगी नहीं तो क्या जिन्दा रहेगी ए मुहाबत मेरे दुनिया में तेरा काम ना था ए मुहाबत मेरे तु ना आई थे तो अंता भी कही नाम ना था ए मुहाबत मेरे दुनिया में तेरा काम ना था ए मुहाबत मेरे जाने क्यूं आज है शिक्वा मुझे दुनिया भर से इससे पहले तो किसी पर कोई इलजाम ना था ए मुहाबत मेरे दुनिया में तेरा काम ना था ए मुहाबत मेरे मेरे पिसमत के मुझे आश्क ही पीने को मिले मेरे पिसमत के मुझे आश्क ही पीने को मिले मेरे हिस्ते में मुहाबत का कोई चाम ना था ए मुहाबत मेरे दुनिया में तेरा काम ना था ए मुहाबत मेरे ए ए मुहाबत मेरे ए मुहाबत मुझे क्यों तूने मुहाबत दे दी क्या हो में इश्क से पहले मुझे आराम ना था ए मुहाबत मेरे दुनिया में तेरा काम ना था ए मुहाबत मेरे राधा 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 क्या हो गया है सच सच बताओ राधा क्या बात है चाचा नहीं चाहता के हम आपस में मिले इतनी सी बात के लिए परिशान हो गई चल उट्ठो चाचा अपनी जान दे देगा कुमार अपने प्यार के लिए हम चाचा की जान देने तो प्यार हमिशा हमिशा के लिए बदनाम हो जाएगा प्यार अगर सच्चा हो राधा, तो भगवान को भी जुकने पर मजबूर कर सकता है अरचा तो कि इंसान है, नहीं राधा नहीं, ऐसे नहीं हो सकता, ऐसे नहीं होगा, मैं तुम्हें ऐसे नहीं करने दूगा मेरी कुछ समझ में नहीं आता, क्या करूँ, अभी आप मुझे अके लिए छोड़ देजी, मैं आपसे फिर मिलूँगी मैं तुम्हारा इंतजार करूँगा सबस्टापकर करूँगी मैं तुम्हें एंप सकता, क्या इंतपना करूँछा वे, क्या एंत! बेटी बेटी क्या तू हर वक्त ऐसे ही रोती रहेगी या कुछ मूँ से भी कहेगी बता तो सही बेटी तू मुझसे क्या चाहती है नाधा तू जानती ना तेरा सुक, चैन, शानती, खुशी यही मेरी जिन्दगी की हरसु है बेटी चाचा चाचा अच्छा बेटी तू समझ ले मैंने अपना फैसला वापस ले लिया नहीं चाचा नहीं तुम्हें बुखी कर दे मुझे अपने खुशी नहीं चाहिए नहीं चाहिए मुझे मालूए यह तुम्हारी दिल की बात नहीं है है बेटी है यही मेरे दिल की बात है कुमार तुझे इज़त से अपना ले इस से ज्यादा और खुशी की बात क्या हो सकती है चाचा चाचा यह शिराफ ही ठल जाए चाचा यह तो मुझे यह कहीं था कि तुम्हारा दिल पत्थर का नहीं है अच्छा चाचा दुनिया में सबसे ज्यादा तुम मुझे को प्यार करते हो ना चल-चल मुझे भी कुमार से एक बार मिलना चाहिए क्यों अच्छा जा मिटा कुमार को आज राथ ही दलदल वाले मंदर में भीज़ती ताकि उससे मिलकर मैं बात पकी करूँ ने चाब वक्त जाया ना कर वेटी रात होने वाले मैंने जाता आज ही रात दलदल वाले मंदर में कुमार शायद आज ही रात मेरे लिए राम दिन राम दिन राम दिन हमारा राज खुलने से पहले ही हमें यद्धा बदल लेना चाहिए रादा नहीं नहीं ऐसी कोई खास बात नहीं एक छोटी सी पार्टी है मेरे घर पर ही है आज ही रात को अगर आप भी उस पार्टी में तशीफ लाएं तो मैं अपने आपको बहुत खुश्किसमत सम्षूँग रात को? अच्छे मैं आउँगा थैंक्यू बरी माच नमस्ते गोफिचन जी जड़ी बुचिया तलास कर रहे हैं क्या? जी अच्छा गोफिचन जी आप उस रोज खुणी के बारे में पूछ रहे थे ना? भूल हो गई आप कभी नहीं पूछूँगा आप कभी नहीं पूछूँगा अगर आप किसी से ना कहें तो एक बात बताओ मुझे क्या पड़ी है? किसी की बात किसी को बताओ उस दिन कुमाव ने मुझे पूछा कि राधा कैसी है मैंने थोड़े ही उसे बता दिया कि राधा ने खाला पिला ही छोड़ दिया गोफी चैन जी हाँ जी मैंने अक्सर देखा है एक आदमी सारा दिन उस पहाड़ी के पीछे चुपा रहता है अच्छा और रात भर दलदल में घूमता फिरता है घूमता फिरता है तब तो जरूर खोनी होगा मैं अभी उसकी भी मरमत करता हूँ अच्छा यह यह मैं टेज खुटार लाती है दो हैंड़ा गोभी चंशत आपटनेज़ पुरी शोग मतश्टी पर गुटेशन नहीं आगरे के ताज महर चलिए नहीं! कहा है? वो नहाँ! Mr. Chaudhary? Yes, sir. सुब़े जो मैंने ख़त दिये थी पोस्त करवा दिये? Yes, sir. ठीक है, sir. गो भीचाद, बैठा. हाँ? मैं कहीं, घलत जगा पर तुन नहीं फास किया? यह पूलिस स्टेशन है यहाँ? इनाम के रुपए गए? गोपीचाद, तुना इनाम के रुपएओं का बहुत शौक है, गोपीचाद? है नहीं, ठा. Mr. Chaudhary? Yes, sir. D.S.P. साब ने फॉरन मुझे वापत शहर बुलाया है. पहली गाड़ी से ही जाना होगा. लेकिन आज रात आप खुशार रहिएगा. जी बहुते है. You can also try your luck, go kitchen. Inspector साब, पुलिस डिटेक्ट्टिव Mr. Tripathi. Yes. मैं नहीं मांगते. मैं नहीं मांगते. चिला, और चिला. चिला, चिला के सब सत्यादास कर देगे. तुम कुछ में काओ? काबो. तुम में चिला खून कर तू. तुम खोनी कर जो. लक्ष्मन. मैं नहीं मांगते. मैं नहीं मांगते. मैं नहीं मांगते. लक्षमान, यह लड़की कौन है? मारा गया उस रात दलदल के पास जो आत्मी मारा गया वो इसका पती था मैं पुछ रहा हूँ, यह लड़की है कौन? बेहन मेरी बेहन वो बेहनोई जेल से भाग निकला मैंने उसे हवेली में नहीं रखा वो दलदल में ही रहने लगा मेरी बेहन कहती थी उसे लाल्टर्ण से इशारा करो पुलिस का दर ना हो तो वो उसे खाना दिया है मैं कहता था उसे भगा दे उसे दूर भगा दे रोने लगती और हर रात तुम उसका मुझ बंद कर देते ताके आवाज मुझ तक ना पहुँचे बंद कर देते फिर चोरी किया मैंने ही आपका काला सूट चोरी किया तैयार हो गया मेरा बहनोई यहां से जाने के लिए तैयार हो गया और लक्षमन जो बहन तुमें इतनी प्यारी है कि बिना इजाज़त हवेली में रखता जिसे अपने पति से इतना प्यार है कि वो उसे मरा हुआ मानने के लिए तैयार ही नहीं उस बहन को तुमने सिर्फ यह बताय कि उसका पती मर चुका है उसे ले जाकर आँखों से दिखाए क्यों नहीं कि वो बेवा हो चुकी है इसे बढ़ाओ इसे बढ़ाओ इसे बढ़ाओ तैयार थैंक्स अच्छा डॉक्टर सब कब तक आएंगे बस आते ही होंगे आम सुरी कुमार मुझे एक मरीश को देखने जाना पड़ा लेकिन अफसोस उसे बचा ना सका आप तिशीफ रखिए माभी हादा द्रॉक्टर साफ द्रॉक्टर साफ ये बाजू तो हम हार गए अरे हार ना तो हम सीखने निकाले चरल अब तुम्हारे राजा को बचाने वाला कोई कही दी चले कही दिल जा देख ले आकर परवाने तेरी कौन सी है मंदर कही दी चले कही दिल कही दो हम हर दे तुम्हारे राजू ना मैं सपना हूँ ना कोई राज हूँ इक दर्द भरे आवाज हूँ ना मैं सपना हूँ ना कोई राज हूँ इक दर्द भरे आवाज हूँ पिया देर न कर पामिन हूँ जरा देख ले आकर परवाने तेरी कौन से है मंदल सही दी चले तेही ये आवाने शेक भी पिया को महाँ आप देखा देखा? पुमने कमासा पुदेखा? या वो तो सी दाना देव थे लिए दानाल की तराव? आ के ले? लगर! उमनें! कर दो कर दो कर दो तुम राधा तु अगर आज मुझे धोका ना देती तो अच्छा शादी का जूटा वाइदा करके तुम ही कुमार का खून करने आये थे मांग भरने से पहले ही तुम मेरे सुखाग मिटा देना चाहते थे लेकिन क्यों क्यों इसी कुमार के दादा ने अपनी वहशी व्यास बुझाने के लिए मेरी बेटी चमपा को शादी की रात दबरदस्ती उठाई और राधा जब मैं तेरी बेहन की इज़त की भीग मांगने के लिए हवेली पहुचा तो ये गादमी के गुना के लिए तुम सारा खंदर मिटा देना चाहते थे उस रात होश में आने पर जब मैं तैखाने से भाग कर घर पहुचा अच्छे होता चाचा अगर उसी दिन मुझे भी मर जाने देते तो आज में इस तरह तुम्हारे सामें नहोती पता बेटी कुमार कहा है मैं तुझसे भीग मांगता हूँ भीग? मेरे लिए नहीं बेटी अपनी उस बेहन के लिए ही बता दे जिसकी आत्मा दड़ब रही है के कुमार कहा है अगर इसी से मेरी बेहन की आत्मा को शांती मिलती है तो मेरी बली दे दे चाचा हर इक चीज़ की तहाओ पुलना मरने यह किलर की इससे ज्यादे और क्यों कर सकती है लेकिन मैने तुम्हे मना चीया था लेकिन चाचा ने कहा था कुमार को आज रहता दड़बाले मंदि में जरूर लाना जिसे उचन को सुलजाने के लिए अब कराए कुमार फालो हम वि खमार क्योंहे, खमार बार थनिते K bod wohigu फ॰र trorोंहे वि खिरो बहुद ciaoाब वि ख carbon than क Sumal तो, तुम यहाँ हैं, आप? शायद भगवान की यही मर्दी है के मेरी परते क्या पूरी हो आप? हाँ, मैं मैं हूँ खुनी गामला मैं ही परेतनी के बहाने आज 20 सार से बिल्ली के पाउ में घुंगरू बांद कर उसे दलदल में छोड़ देता और खुंगरू की पुर कशिश आवाद सुनकर खबरदार शायद खुनी ने कुमार पर गोली चला दी है दाई तरफ जरूर कोईने कोई रास्ता होगा, फोरें तलाश करो और खुमार सुनकर बखुने कोईने कोईन इसा उन्हाद खुने तल्स में पुनाएिक लगए खुमा तल्स पुनाए जल्सावऑर एक्षण लगए हंजसाफ जाल मेरा भी यही ख्याल था कोई बहुत ही होश्यार आदमी प्रेतनी की आड़ लेकर ये काम कर रहा है इंस्पेक्टर, एरेस्ट हुआ हुआमारा इंसे अ, हम कर दोका हमारनी काम । फ्र। लेल, भोका ca, भोका! गिज़ कि वा जो विए टर झालति आई एंब ढ़्म वग और लॉडह को पड़ प्रर में करूँ जो रॉड़ तो गॉए घचल तुझ जुझ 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 शड़स भानक झा कर समद 토या भानक बितला, कि यतोанд करूई कागे लगा सुआ! लेल दब! खरी लगा! लेली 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 अबने को भागे अगाने हुदेने हाई आपने आपको कानून के हवाले कर दो, रामलाद रामलाद पानून के संदे से नहीं निकल सकते क्वाल रामलादो continuing पानून करने पते निकल सकते आपने भालादा पतके से एा मतार हो, वरल आपने प्रका अखना सकते रामलादो थाक्र क jackets कूपने एा Liter be Schuloga, आपने एक्रा रामलादों के सकते एामलादों . आख! अम्लाद, अब पुर्द हादने की कोषिश मत्दरो, नीची अदाफ! अरफ में हाद तो खानूम के हावाले दर्दो बरना! इस्पेक्टर साहँ, मुझे मेरे कुनाहों के सजा मिल गई! और कुमार, आज, आज मैं राधा के प्यार के साहँ ने हार गया हूँ, कुमार! राधा, राधा मुझे मौजे मौब करतो बेटी, राधा! चाच, चाच! आज मैं वरी सॉरी, डक्टर पांडे, मैं हमेशा आप पर शक करता रहा। आपकी जगे कोई भी होता डक्टर पांडे पर ही शक करता। दरहसल ये रात को दल्दल में खूनी को पकड़ने के लिए घूमते फिरते थी स्ट्रेंज, रामलाल का एक के बाद एक खून करना। रात को दल्दल में परेटनी का गाना गाना तो राद आगाती थी कुमार साब को खून वाली जगे से दूर ले जाने के लिए और रामलाल खून करता था बदला लेने के, बदला? हाँ, ये रामलाल ही दरसल रादेशाम है, जिसकी लड़की को जागीरदार ने जबरदस्ती उठवा लिया था, but, crime never pays. कहीं दीप जले कहीं दिल, जरा देख ले आकर परवाने, तेरी कौन सी है मन्जिल, कहीं दीप जले कहीं दिल, कहीं दिल, जिल, भूझ दिल. कर दो कर दो कर दो